हाय एवरीवन, सो कैसे हैं आप सभी लोग, स्वागत है आप सभी लोग का। तो मैंने सोचा जाने से पहले ये शुभ काम कर दिया जाए। आप में से कई लोग कल बोल रहे थे, एक तो आप लोग का SBI PO का रिजल्ट आ चुका है और फाइनल रिजल्ट आ चुका है आप लोग का। अब तक आप सभी लोगों ने लगभग देख लिया होगा प्री का मतलब, ठीक है। अच्छा, ये वीडियो आप लोग के एक दो घंटे बाद मिलेगी, ठीक है। आ, उसके बाद जो है अभी जिन बच्चों का निकल गया है तो उनके लिए मेंस की प्लानिंग, मेंस की थोड़ा स्ट्रैटेजी दस पंद्रह दिन आगे कैसे बढ़िया से कर सकते हैं अच्छे तरीके से। और जो प्री वाले हैं, I hope अब तक सबने रिजल्ट चेक कर लिया होगा क्योंकि वेबसाइट अब परफेक्टली वर्क कर रही है, ठीक है। उस पर नहीं जाएंगे, वो हर साल होता है, एक दो दिन क्रैश होती है, फिर हल्का हल्का सब लोग देखना स्टार्ट करते हैं। अब जब रिजल्ट्स आए तो रिजल्ट्स के बाद बहुत ही मिक्स्ड रिएक्शंस देखने को मिले, ठीक है। कई लोग का हुआ, आ, कुछ बच्चे जो कि बहुत ही एक्सेप्शनली अच्छा करते हैं, IBPS PO में भी, प्री में भी, मेंस में भी बहुत अच्छा करके आए हैं, उन लोग का नहीं हुआ क्योंकि थोड़ा सा मुझे इस बार नॉर्मलाइजेशन की जो प्रोसेस है बड़ी वियर्ड सी लगी। कुछ मैं आपको मार्क्स दिखाना चाहता हूँ, थोड़ा मार्क्स को अगर देखने देखेंगे और इस तरह से मैं, मैं तो दो तीन लिखा हूँ, इस तरह से बहुत से मार्क्स हैं कि जो ईजी शिफ्ट थी वहाँ पे मार्क्स का डिक्रीमेंट काफ़ी हुआ है। 79 वाला बच्चा 61 पा रहा है, सिक्सटी सेवेंटी थ्री जिसने किया था 64 है। मैं पूरा का पूरा ये नहीं बोल रहा कि ऑब्वियसली उसके अठारह मार्क्स घट गए या फिर इतने हो घट गए नॉर्मलाइजेशन में, ऑब्वियसली एक्यूरेसी का भी गेम रहा होगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो बोल रहा सर इतना तो जो है मैं ठीक करके आता हूँ, गलत हुए होंगे तीन चार पाँच गलत हुए होंगे, वो भी इंग्लिश वाले भाई, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन में इस बार ऐसा देखने को मिला, आप लोग भी थोड़ा बताना जिन लोग का ईजी शिफ्ट में मार्क्स घटे हैं तो किस लेवल तक घटे हैं, थोड़ा ये हम जानना चाहेंगे। तो ये आपका अभी घटा है यहाँ पे, तो इसमें कुछ बच्चों का लॉस हो गया जो बच्चे ईजी शिफ्ट में पेपर देने चले गए थे। अब उनकी क्या गलती है, पेपर शिफ्ट ईजी आ गया, अब वो तो अच्छा करके आए थे, तो कुछ कुछ बच्चों का काफ़ी लॉस हो गया। अच्छा, कुछ बच्चों के लिए बहुत अच्छी बात है कि उनका they make made made in, और एक दो बच्चे हैं अच्छे अच्छे जिनका IBPS PO में नहीं हुआ था प्री में, अभी उनको चांस मिला है, तो आप लोग एकदम बढ़िया से मेंस के लिए लगो। जो इंक्रीज इंक्रीज हुए मार्क्स उनकी बात मैं थोड़ा करूँ तो आप देखोगे जो हार्ड शिफ्ट में मार्क्स इंक्रीज भी हुए हैं तो इंक्रीज ज़्यादा नहीं हुए हैं। इंक्रीज में आपका point two five, point five, one या फिर मैक्सिमम इतना ही हुआ है। किसी का अगर हार्ड शिफ्ट में कोई अगर है उसका मैक्सिमम कितना इंक्रीज हुआ है आप बताइए, अगर आपका एक दो मार्क्स ज़्यादा इंक्रीज हुआ है तो बताइए कॉमेंट सेक्शन में। तो दो चीज़ का जो फैक्टर यहाँ पे है, एक एक्यूरेसी का, एक नॉर्मलाइजेशन। एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा रोल प्ले की होगी और नॉर्मलाइजेशन भी इस बार अजीब सा हुआ है, ठीक है। चलिए अब रिजल्ट तो जो ये आ गया है आ गया है, ये फाइनल है, ये डेफिनेट है, ठीक है। अभी इसमें क्या कर सकते हैं, जो लोग का निकल चुका है आप दुनिया को भूल जाओ, पंद्रह बीस दिन के लिए मेंस की प्रिपरेशन करो। अभी समझा रहा हूँ कैसे कैसे प्लान आउट करोगे चीज़ों को, हर एक चीज़ डिस्क्रिप्टिव हो, Quant हो, जीके हो, सब कुछ कैसे करेंगे। जिनका अभी नहीं हुआ है आप लोग का अभी रोड मैप क्या होगा, आप लोग कैसे सोच सकते हो इस चीज़ को आगे। देखो दो तीन चीज़ें हैं कि SBI PO जो इतना बड़ा एग्जामिनेशन है और जिनकी होप थी, जो बच्चे अच्छा करके आए थे, मेनली मेरा जो my heart goes out for them कि जिनके मार्क्स मैं देख रहा हूँ 59 आ रहे हैं, ठीक है, कुछ लोग के 59 मार्क्स हैं, कुछ लोग के 58.75 मार्क्स हैं, ठीक है। तो point two five, point five, one ऐसे मार्क्स जो रह जाते हैं ना, तो मेन इनका रहता है, क्योंकि मतलब सबसे ज़्यादा दुख हम लोग को ही होता है इन लोग को कि जिनका 59.25 ये जो कट ऑफ थी इससे इतना कम रह गया, क्योंकि जिसका यहाँ सिलेक्शन हुआ भी है कहीं ये इससे किसी किसी से कमज़ोर नहीं थे, लेकिन it's just की लक और उस दिन वही है कि कौन सी शिफ्ट पड़ गई, क्या नॉर्मलाइजेशन हो गया, तो इन फैक्टर्स की वजह से जब आपका सिलेक्शन नहीं होता तो ख़राब लगता है। तो इसका मतलब आप में कोई कमी नहीं है, आप लोग एकदम राइट ट्रैक पे हो, अपनी चीज़ों को बस इंप्रूव करते रहो। और एक वाली बात यही बोलूँगा मैं, छोटा सा यहाँ पे मैंने एक मैसेज लगाया है, एक स्टूडेंट है हमारी, और आप पढ़ लेना इसको आराम से, मैंने उनका नाम हम छुपा दिया है, ठीक है। और मुझे भी कल ही पता चला इनका कि इन्होंने तीन महीने पहले जो है वो किया था और ये पता नहीं क्या ऑफलाइन कोचिंग में फंस फंस गई थी ये वो जो भी। उसके बाद इन्होंने सोचा उनका कोई एग्जामिनेशन नहीं निकला था और कल इनका SBI PO का प्री निकल गया, ठीक है। तो एक छोटी सी मैं आप लोग को एक ये होप देना चाहूँगा कि जो लोग अच्छा कर रहे हैं, जो लोग मेहनत कर रहे हैं, जो लोग ऑनेस्टली लगे हुए हैं ना, तो आपका अभी नहीं हो रहा तो किसी न किसी में कहीं बढ़िया शॉट जरूर लगेगा, इस बात की गारंटी मेरी है, ठीक है। हाँ, जिन लोग के आपके बहुत ही कम स्कोर्स हैं, लाइक फोर्टीज़ में थे, फोर्टी फाइव, फोर्टी टू, थर्टीज़ में थे, तो आप लोग को तो ऑनेस्टली ये बात सोचनी पड़ेगी ना कि मुझे अभी अपने बेसिक्स पे काम करने की ज़रूरत है, मुझे एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है कि मैं चीज़ों को पहले सीख लूँ, उसके बाद ही मैं अगला शॉट मार पाऊँगा। क्योंकि जो ये बच्चा है जिसका मैंने बोला 79 से 61, लास्ट ईयर ये 55 करके आया था और इसके कुछ 45 में ख्याल से मार्क्स थे, मतलब 50 करके आया था, 45 के आसपास मार्क्स थे, और इस साल देखो इसने प्री निकाल लिया है। तो कहीं ना कहीं मतलब ये चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। अभी आपके सामने अगर देखा जाए तो रोड मैप क्या होगा कि अभी एस बी आई क्लर्क आपके सामने आ चुका है, अच्छे से फोकस करो, भूल जाओ बढ़िया से, एकदम दुनिया को भूलो अभी एक डेढ़ महीने के लिए। एक जो लास्ट शॉट मिला है ना, इसको बोलते हैं ना लास्ट शॉट खेलने वाला, वो खेलो अच्छे से। एस बी आई क्लर्क मौका मिला है, वैकेंसी भी अच्छी आई है, चांसेस भी अच्छे हैं इस बार, ठीक है। तो अपने अपने स्टेट से जहाँ से भी आपने भरा है बढ़िया से फॉर्म दीजिए, बढ़िया से प्रिपरेशन कीजिए इसकी इसकी क्रैश कोर्स, इसका Quant का मैंने यूट्यूब पे स्टार्ट कर दिया है, इसको Join करिए, पढ़िए आराम से। कुछ लोग का IBPS SO होगा तो आप लोग भी एसओ में जो आपका मेंस वाला पोर्शन होता है उसकी तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। जो मुझे अभी दो मेजर यहाँ पे एग्जामिनेशन दिख रहे हैं वो ये दिख रहे हैं, तो इनका दोनों को आप कॉम्बो लेके चलिए। जिनका यहाँ प्रीज का तैयार है मेंस की तैयारी करते रहिए साथ में, जिनका IBPS PO SO के पढ़ रहे हैं वो लोग अभी मेंस का पढ़ लें, फिर बाद में इन दोनों के प्री के मॉक्स लगाएंगे। एस बी आई क्लर्क पे जिन लोग पढ़ चुके हैं, जिनके कॉन्सेप्ट मजबूत हैं, आप लोग प्रैक्टिस करिए, अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज करिए, नोट्स को रिवाइज करिए, मॉक्स लगाइए और इतना टारगेट करिए कि यार कंसिस्टेंटली मैं मॉक्स में एंड तक आते आते कहीं ना कहीं मेरा 90 प्लस परसेंटाइल आने लगे। अगर ये आने लगेगा ना तो इसका मतलब क्या है कि आप बढ़िया हैं, एक रिदम में आ जाओगे। क्योंकि ये वो सारे बच्चे वही हैं जो एकदम अच्छा अच्छा स्कोर करते हैं, क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनके स्कोर्स आप मानोगे नहीं, 70, 69, 68, हमने इनका स्कोर चेक किए, ऐसे मार्क्स भी आए हैं। तो ये वो बच्चे हैं जो कंसिस्टेंटली कहीं ना कहीं अच्छा परफॉर्म कर रहे थे और दिन भी अच्छा था, लग भी अच्छा, सब कुछ बढ़िया बढ़िया सिस्टम बैठ जाता है। एक तो ये हो गया। दूसरा जिनका मैंने बताया जिनके मार्क्स थोड़ा बहुत कम है, तो आप आगे की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, 2024 के बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ दिन में वीडियो लेके आऊँगा कैसे कैसे आगे पूरी प्लानिंग हो सकती है, तो उनको सोचिए, ठीक है। और जिनके बेसिक्स वीक हैं आप बेसिक्स पे काम करिए, ठीक है। Quant की बात रही तो Quant के लिए एक छोटा सा हमने अभी Foundation Batch स्टार्ट किया है। अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में पूरे पाँच छः महीने के लिए अपने बेसिक्स को अच्छे से मजबूत करना चाहते हैं तो उस बैच में जुड़ सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में बात करूंगा, कैसे कैसे क्या पढ़ना होगा, ठीक है। चलो तो मेंस की बात की जाए अच्छा, ये हमारा वही जीरो टू हीरो अभी Foundation Batch जो लॉन्च हुआ है उसके बारे में है। तो ये आपका पाँच छः महीने चलेगा, इसको देख सकते हैं जिसको लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको मिल जाएगा। चलो अब मेंस की बात करते हैं यार, मेंस का यहाँ पे स्ट्रेटजी क्या होगा, जो लोग निकाल चुके हैं अब इसको ध्यान सुनेंगे, अगले दस पंद्रह मिनट बैठ के शांति सुनना। आपका कट ऑफ का रेंज मैं देख रहा था, तो कट ऑफ का रेंज अगर देखा जाए तो प्रीवियस तीन ईयर्स का बीस, इक्कीस, बाईस का, तो जो SBI PO का मेंस का कट ऑफ जाता है वो कहीं ना कहीं 88.93 लिखा हुआ है, 94.85 लिखा हुआ है, 78.56 लिखा हुआ है। कुछ जगह ये आपको 88.93 दिखेगा, वो मिसलीडिंग है, एक्चुअल कट ऑफ आपकी ये गई थी। तो कहीं ना कहीं आपको दिख रहा होगा कि कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे अगर टफ पेपर आया तो 80 और 95 तक भी जा सकता है, ठीक है। तो सीन ये है कि इसमें होता क्या है, ये मार्क्स आपके ढाई सौ में से होते हैं, आपको 250 में इतने मार्क्स तो हैं, ऑब्वियसली इतने नहीं लाने ना, बाउंड्री पर आओगे फिर तो निकल नहीं पाओगे, तो कहीं ना कहीं बाउंड्री से हम लोग को 25-30 नंबर ऊपर लेके आना होता है। अगर 95 कट ऑफ जा रही है, इसका मतलब आपका अगर 110, 120 इस तरह के स्कोर आएंगे तो आप बहुत ही सेफ जोन में खेलोगे, ठीक है। <clears throat> अब मॉक्स में अपन क्या टारगेट करें भैया, जब आप मॉक्स देते हो तो मॉक्स आप देते हो 200 नंबर में से, ठीक है, क्योंकि 50 नंबर का डिस्क्रिप्टिव नहीं रहता है, तो वहां पे आप टारगेट ये करोगे 65 टू 70, ये अच्छा स्कोर बता रहा हूं मैं, 200 में 65 टू 70 आप स्कोर अगर ला रहे हो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, चार सब्जेक्ट मिला के। या फिर इसको स्कोर को छोड़ो, आप परसेंटाइल पे फोकस करो कि मुझे किसी न किसी तरह से 80 टू 85 परसेंटाइल, परसेंटाइल की रेंज में जाना है। अब कैसे कैसे क्या चीज़ें हो रही होंगी इस पर बात करते हैं। Quant नहीं, यहाँ पे जनरल खुला है तो जनरल इवेंट्स की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जीके की बात करते हैं। देखो जीके का ढंग से आपने एनालाइज किया, जीके का मैंने भी एनालाइज किया, जीके का प्रीवियस ईयर के मैं बैठ के एनालिसिस कर रहा था, तो अगर देखा जाए तो जो एसबीआई है ना वो आराम से आपके करंट अफेयर्स 75 टू 80% और 20 से 25% वो आपके करंट के जो स्टैटिक वाले चीज़ें हैं वो भी पूछता है। हर एग्जाम का अपना एक रूटीन होता है, एक तरीका होता है। RRB PO में आप देखोगे तो आपको मैक्सिमम स्कीम वाले क्वेश्चन आए, स्टैटिक वाले नहीं आए, मतलब सिंपल करंट वाले स्टैटिक वाले नहीं आए। आईबीपीएस में दोनों आए। आईबीपीएस में जो आपको ट्रेंडिंग मंथ मिले, नवंबर में पेपर था, अक्टूबर के और सितंबर, अक्टूबर और अगस्त के काफ़ी एमसीक्यूज आए, मतलब जो क्वेश्चन थे वो आए। तो कहीं ना कहीं अभी जो मैं बात करूं तो 5 दिसंबर को अगर आपका पेपर है तो आप लोग पहली बात तो ये लोग कई लोग पूछते हैं भैया नवंबर का करें, नवंबर के किस डेट तक करें। अरे भाई मैं बोलूँगा 20 तक कर लो, क्या पता 25 से एमसीक्यू आ गया तो, तो 30 नवंबर तक सेफ साइड करके आराम से चले जाना, ठीक है। 2 दिन का एक्स्ट्रा कर लो, कोई दिक्कत तो नहीं है, लेकिन 2 क्वेश्चन आ गए तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो 30 नवंबर मतलब नवंबर का कर लेना, अक्टूबर का कर लेना, सितंबर कर लेना और उसके बाद अगस्त कर लेना। इन 4 महीनों को जितना फोकस्ड होकर जितना अच्छे से आप कर सकेंगे उतना ही आपको फायदा होगा, इस बात की गारंटी मैं दे रहा हूं। लेकिन 4 महीनों को अच्छे से कर लेना। अच्छे से करने का मतलब मैंने यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, डिटेल्ड स्टडी करनी पड़ेगी। आपने IBPS PO mains का पेपर देखा, कोई भी क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं थे, पेपर का लेवल अच्छा आया, जिसमें हमने बात की थी कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ आई थी 2-3 नंबर जाएगी, सेक्शनल की बात की थी। यहाँ पे सेक्शनल नहीं होती, इसका मतलब ये भी नहीं छोड़ नहीं सकते, क्योंकि ये सब तो आपके स्कोरिंग टॉपिक्स है ना, यहीं से तो आपका स्कोर बना के पूरा ओवरऑल स्कोर अच्छा बनेगा।
तो आप क्या करो, डिटेल स्टडी करो। और डिटेल स्टडी का मतलब ये होता है कि भाई आपको स्टेटमेंट बेस्ड एमसीक्यूज आ जाएं, कोई आपने योजना पढ़ी, उस योजना में कौन कौन से लोग किस ईयर्स के हैं, कहाँ लॉन्च हुई, किसने लॉन्च की, अच्छा कौन कौन से इसके बेनिफिट्स हैं, मतलब इतना ढंग से अगर पता होगा तब जाके वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हैं उनको आप निपटा पाओगे। ये वाली बात इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो भैया आप चार महीने में डिटेल्ड स्टडी अभी से स्टार्ट करें तो पॉसिबल नहीं है। हाँ पॉसिबल नहीं है, आपने पहले से पढ़ रखा है तो अपने नोट्स को उठाइए, मैंने यहाँ लिख रखा था, नोट्स को उठाइए, उनको धगा धगा जो है रिवाइज करिए अच्छे से, ठीक है। और बिल्कुल जीरो से जो नहीं किए हैं तो आपके लिए मैंने बस यही चीज़ लिखी कि भैया IBPS PO का जो कंपाइलेशन था, जो समरी शीट्स आती हैं उनसे ख़त्म करने की कोशिश करो। और जिन्होंने कर रखा है मैक्सिमम लोग यहाँ पे होंगे सिंसियर बच्चे हैं, आपने किया होगा तो किया है जहाँ से, उन्हीं को बस रिवाइज करो। नवंबर का आपके लिए न्यू रहेगा, नवंबर को कर लेना। और क्या बोलते हैं, हाँ दो चीज़ें हैं, एक IBPS PO कंपाइलेशन है, इसकी पीडीएफ मैं आपको Telegram ग्रुप में शेयर कर दूंगा। एक यहाँ से क्या है कि आपका काइंड ऑफ रिवीजन हो जाएगा, रिवीजन लिखा हुआ है, और प्लस क्विज लगाते रहेंगे आप लोग, ठीक है। डेली काम करिएगा अभी दस दिन तक, जितना हो सके क्विज लगा लीजिएगा। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूँ, आई रिएट्रेट दिस थिंग कि चार महीने को ढंग से कर लेना। अच्छा भैया इसके पीछे नहीं करना, कर लेना, जुलाई का भी देख लेना, लेकिन जुलाई का आप चाहो तो हल्का हल्का कर लो, ठीक है, जुलाई का हल्का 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 कर लो, लेकिन ये चार महीने को डिटेल में कर लेना। हर चीज़ पढ़ना, कैसे क्या पढ़नी है उसका मैंने डिटेल जीए का वीडियो बना रखा है, वो आप देख लेना। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं यार इंग्लिश और डिस्क्रिप्टिव में अभी क्या कर सकते हैं। अगर मैं इंग्लिश और डिस्क्रिप्टिव की आपको डिटेल में बात बताऊं तो इंग्लिश में अपने का आपको एक चीज़ फोकस यहाँ पे ये रखना पड़ेगा कि यार बड़े बड़े ना पैराग्राफ आते हैं, उन पैराग्राफ को अगर अपन को पढ़ना है, अगर अपन को समझना है, तो इसके लिए हम लोग को बड़े बड़े जो कॉम्प्रिहेंशन है, बड़े बड़े जो एडिटोरियल्स हैं टफ लेवल के, वो भी लंबे लंबे, उनको पढ़ने की हैबिट डालनी पड़ेगी। नहीं पढ़ेंगे एग्जामिनेशन में क्या होगा, आएंगे आप उनमें पढ़ते पढ़ते खो जाएंगे। तो इसलिए मैंने एक ट्रिक बताई थी कि पहले क्वेश्चंस को देख लिया करो एक बार, क्योंकि जब क्वेश्चन को देखे रहोगे तो आप जब पैराग्राफ पढ़ोगे तो जिस जगह पे वो क्वेश्चन वाली बात आएगी वो आपको हिट कर जाएगी, हाँ, तो आपका माइंड थोड़ा सा अलर्ट हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। तो सब ट्रिक्स हैं, सब मैंने बताई थी, वीडियोस आप देखेंगे, ये मैंने एक वीडियो बनाई थी इस पर, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ IBPS PO mains पे, ये तो लाइव क्लास है मेरे ख्याल से, वीडियोस में अगर जाएंगे तो IBPS PO mains पे मैंने एक वीडियो बनाई थी ये वाली, इसमें डिटेल में बहुत बात की थी ये वाली, तो इसमें इंग्लिश और रीजनिंग में मैंने डिटेल में बात की, वहाँ देख लीजिएगा, ठीक है। चलो कमिंग बैक टू डिस्क्रिप्टिव। अब डिस्क्रिप्टिव में आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्क्रिप्टिव में दो काम करो, एक तो लाइव डेमो देख लो डिस्क्रिप्टिव का, कौन सा भैया, ये जो मैंने बनाया था, यहाँ पे आपको दिखेगा लाइव डेमो डिस्क्रिप्टिव का दिख रहा है, descriptive writing for SBI PO IBPS PO mains. इसमें देखो तेईस चौबीस मिनट की वीडियो है, लाइव मैंने लेटर लिख के दिखाया है, ऐसे कैसे लिखते हैं, लेटर का फॉर्मेट क्या होगा ये अच्छे से याद कर लेना, ऐसे और लेटर के टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे ये भी लिख लेना, ठीक है। तो ये लाइव डेमो देख लेना डिस्क्रिप्टिव, जो सारी वीडियोस मैं बता रहा हूँ इन सब वीडियो को लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी जाएगी, वहाँ देखिएगा। आपको करना एक काम और करना करना पड़ेगा कि एटलीस्ट जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ऐसे के, उनके फॉर्डर पॉइंट्स या समरी अभी से इकट्ठा करना चालू कर दो, ठीक है। इकट्ठा किए रहोगे तो एग्जामिनेशन में जैसे ही आपको पॉइंट दिखा, जैसे भी आपको ऐसे दिखा, तुरंत ही आपने समरी अगर आपके दिमाग में है, आपने रफ में बनाया और रफ में लिख के खड़ा कर आप टाइप करना चालू कर दोगे, ठीक है। ये बात मैंने बताई थी IBPS PO वालों को बहुत फायदा हुआ है, जाके पूछ लेना, ठीक है, जो लोग देखे हैं उनको पता ही होगा।
और ऐसे का मैंने बता दिया। लेटर के लिए मैंने आपको बताया था कि लेटर के लिए गूगल पर टाइप करोगे, लेटर के सैंपल टॉपिक्स, अफेयर्स लॉ की वेबसाइट खुलेगी, वहाँ बहुत सारे लेटर लिखे हुए हैं, बैंक मैनेजर को, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को, हैं, न्यूज़पेपर वालों को, एडिटर को, कॉलम को। तो इस तरह से जो लिखे हुए हैं उनका सबका एक एक बार जो है हर टाइप का एक एक बार बस लिख के देख लेना, खुद से लिख लेना, मतलब एक बार देखना, खुद से लिखना, थोड़ा मैच कराना कि आपका फॉर्मेट सही है, सब कुछ सही है। इससे क्या होगा, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी फॉर्मल लेटर की। इनफॉर्मल मैं नहीं बोलता, मैंने आपको बताया फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों आते हैं। फॉर्मल की प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि फॉर्मल में क्या होता है ना, काफ़ी ज़्यादा जो डेढ़ सौ नंबर का, <laughs> डेढ़ सौ लेटर में से, डेढ़ सौ वर्ड्स में से काफ़ी तो आपके फॉर्मेट के ही नंबर मिल जाते हैं, कुछ लेटर वर्ड्स आपके वहीं हो जाते हैं, ठीक है। बाकी जो उसकी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं, स्पेस लगता है नहीं लगता है, वो सारी बातें यहाँ पे हुई हैं। इंटरफेस कैसा आता है, स्पेस इंटर दबा सकते हैं नहीं दबा सकते हैं, ये सब आपको यहाँ देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं डिस्क्रिप्टिव से। एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मैं नोट लिखा है कि format and word limit is the key. Descriptive में फॉर्मेट आप क्या चूज कर रहे हो, फॉर्मेट आप कैसा लिख रहे हो ये, और वर्ड लिमिट को मेंटेन रखिएगा। एक स्टूडेंट थी हमारी, ठीक है, और उनका जो है उन्होंने लेटर लिखा, इससे वो पूरा ही नहीं कर पाई, सिर्फ हाफ कर पाई थी, ठीक है। तो अब वो तो पता चलेगा उनका क्या होगा, मोस्ट प्रॉब्ली शायद फेल ही हो जाए या फिर नंबर कट सकता है, क्योंकि ऐसे वर्ड ऐसे में उन्होंने बहुत ही हाफ से भी बहुत ही कम लिखा था। तो वही है कि आपको ध्यान रखना है कि अपना टाइम डिवोट करना है, जो हाफ आवर मिलते हैं थर्टी मिनट्स, उस थर्टी मिनट्स में कोशिश आपकी ये रहनी चाहिए कि मैं किसी भी तरह किसी भी तरह सात से नौ मिनट में अपने लेटर को ख़त्म कर लूँ और उसके बाद मैं जंप कर जाऊँ ऐसे पे, वहाँ पे करूँ, और लास्ट के दो से तीन मिनट, ये मैं सबको बोलता हूँ, लास्ट के दो तीन मिनट आपको ज़रूर बचाने हैं चेक करने के लिए, अपनी गलतियों को ठीक करने के लिए, क्योंकि ग्रामेटिकल एरर होंगी, मार्क्स कटेंगे, उसमें कोई फ़ायदा है नहीं। अच्छा, तो ये मैंने डिटेल बताया कि हाउ टू अटेम्प्ट मॉक वाले में भी समझाऊंगा। अब आगे बात करते हैं Quant का। अपने पास Quant में क्या है अभी सीन भैया, <clears throat> Quant में भी आपको ये जानना पड़ेगा हाउ टू पिक क्वेश्चंस। इसका भी मैंने आपको लाइव एक मॉक अटेम्प्ट करके दिखाया था, या फिर से जाएंगे वीडियोज़ में, तो ये सब चीज़ें मैंने कर चुका हूँ, इसे दोबारा करके आपका टाइम ज़ाया होगा। How to attempt I B P S S B I P O mains examination quant mock, ये Quant का है, लाइव मैंने मॉक किया है, ठीक है। आपको एक बेटर आइडिया मिलेगा, और मेरे परसेंटाइल भी देखो 99.87 आए थे। एक बेटर आइडिया मिलेगा कि कैसे आपको क्वेश्चंस को पिक करना होता है, ठीक है, किन चीज़ों को आप अगर पहले पिक करो तो एक बेहतर वे में आप चीज़ों कर सकते हो। जहां मैंने बताया है कि मैंने फिलर्स, रॉन्ग नंबर या फिर जो मिसिंग नंबर्स या फिर सॉरी नंबर सीरीज हो गया, क्वाड्रेटिक हो गया, इन सबको पिक किया, फिर डीआई में कौन सी डीआई पिक करनी है, तो ये आपको बहुत अच्छे से सिखा देगी Quant का, ये ध्यान देखिएगा। How to pick questions live attempt. दूसरा देखो, सेक्शनल नहीं होता, चाहे Quant हो चाहे आपको पता है एसबीआई में सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती, लेकिन सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती इसका मतलब ये नहीं है कि देखो जो एक अच्छा बच्चा होता है ना वो क्या करता है ना, हर जगह से मार्क्स को खींचने की कोशिश करता है। अगर आप टारगेट कर रहे हो कहीं ना कहीं आपको ढाई सौ में से आ, मैं कहता हूँ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ ज़्यादा हो गया, मतलब सौ, वन ट्वेंटी, वन थर्टी तक अगर आप टारगेट कर रहे हो ना, तो कहीं ना कहीं आपको हर सेक्शन से मार्क्स को फेच करके लाना पड़ेगा। तो वही वाली बात है, एक अच्छा बच्चा कभी भी ये नहीं सोचता कि मैं सेक्शनल बस निकाल लूँ, ठीक है। आपको Quant से भी इतने मार्क्स खींचने हैं, जीए से भी खींचने हैं, डिस्क्रिप्टिव से भी खींचने हैं, सबसे खींचने हैं।
अब प्रैक्टिस आप करेंगे वन मार्क के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा और डीआई के क्वेश्चन कहाँ से करेंगे, एक तो मॉक से जितना है इस समय लगाइए आप, मॉक से खास तौर से ये वन मार्कर वाले फिलर्स हो गए, नंबर सीरीज हो गए, क्वाड्रेटिक हो गए। अच्छा, इनकी मैंने एक बहुत बढ़िया मैराथन करवाई थी, आप कहोगे मैं फिर से भी करवाऊंगा, अभी जल्दी आज क्वेश्चन सोच रहा हूँ। तो आप लाइव सेक्शन में जाओगे, दो ढाई घंटे की बहुत ही बढ़िया मैराथन है और इसमें जाकर कमेंट देख लेना, बच्चे खुद बोल रहे बहुत ज़्यादा उनको फायदा हुआ था। Fillers, quadratic question, number series की मैं ढाई घंटे क्लास ली थी, बहुत से फायदा हुआ, इसको आप देख लीजिएगा। तो इसमें क्या है, आपको जो स्टेटमेंट बेस्ड नंबर सीरीज आते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वाड्रेटिक क्वेश्चन आते हैं, फिलर्स को किस तरह से अटेम्प्ट करना होता है, कैसे अप्रोच करना होता है, वो सब यहाँ देखने को मिल जाएगा। अच्छा, एक मेंस की डीपीपी मैंने शेयर की थी, अभी एक फिर से ट्राई करेंगे कि आजकल में डलवा दें, ठीक है। तो यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं आप लोग और ये सारा चीज़ आपको मिल जाएगा हमारे PDF the constant guide Telegram group में। एक ये वाली पीडीएफ डलवा दूंगा और एक वाली डलवा दूंगा ये वाली आ, इसकी जीके के कंपाइलेशन वाली, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। एंड uh, ये अगर जैसे मान लो कि हमारे पास ना, हमारे पास क्या है, चेकमेट की अभी बहुत सारी हमने डीआई की है, चेकमेट जो हमारा बेस्ट था, तो किसी को मान लो डीआई देखनी है तो 40 मीन्स की डीआई है, जिसमें आपकी हर तरह की जो जो डीआई पॉसिबल है वो देख सकता है अगर ये रिकॉर्ड बैच है, ठीक है। इसमें एक दो क्लास लाइव और रह गई हैं, दो तीन क्लास और होंगी, बाकी आपकी ये लगभग ओवर हो चुका है। थर्टी प्लस मीन्स क्लास हुई है, फोर्टी मीन्स की डीआई है और सिर्फ इसका प्राइस देखोगे थ्री डबल नाइन है। ये Foundation Batch जिसकी मैं बात कर रहा था, जिसका भी प्राइस एट फोर्टी नाइन है। आ, मुझे एक चीज़ आपको और बतानी थी कि आप एक काम और कर लेना <clears throat> कि यहाँ पे जाके ना, आ, अच्छा ये वाला मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, कि यहाँ पे मैं एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि हाउ टू अटेम्प्ट आपका मेंस का मॉक कहाँ चला गया, हम्म, ये रहा। ये वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा कि S B I I B P S P O mains paper attempting strategy, क्योंकि जब आप अपना अभी मॉक अटेम्प्ट करोगे अगले दस दिन में ना, तो I B P S sorry S B I P O के मॉक को कैसे अटेम्प्ट कर रहे होगे ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। कुछ गलतियां हैं उनको मत करिएगा, वो मैंने आपको बताया है, ठीक है। हर सब्जेक्ट, क्योंकि सब कुछ पूरा पैटर्न सेम रहता है SBI PO जैसा, इसको समझिए, इसको देखिए, ठीक है। रीजनिंग में कैसे कैसे किसको उठाओगे, पहले दो section, section A section B, यहाँ पे मैंने डीआई की बात की है, इसको अच्छे समझ सकते हैं। फिर यहाँ मैंने इंग्लिश की बात की है, इसको समझ लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ मैंने लिटरेसी की बात की है कि कैसे कैसे आप वहाँ पे अप्रोच कर रहे होगे। तो बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो होने वाली है आप लोग के लिए ये, ठीक है। आपको ये दिखेगी इस फॉर्म में कि how to attempt I B P S P O mains paper, ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा आप जाएंगे नीचे, ये रहा S B I I P S P O mains paper attempt strategy, ठीक है। इस पे पच्चीस के व्यूज है, दो हफ्ते पहले मैंने डाली थी, तो सेम चीज़ है, इस पे दोबारा वीडियो नहीं बना रहे। तो best approach to maximise attempt, ठीक है, इसको जरूर देख लीजिएगा, ये आपको बहुत फायदा करेगी। इस तरीके से आप मॉक को भी अटेम्प्ट करने की कोशिश करना, ठीक है। तो दैट्स इट, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये हमारा Foundation Batch है, जो लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। अभी प्राइस पे चल रहा है ऑफर एट फोर्टी नाइन, फिर बाद में बढ़ जाएगा क्योंकि इसकी क्लासेस आपकी स्टार्ट हो रही हैं ट्वेंटी सेवन्थ नवंबर से स्टार्ट हो रही हैं, ठीक है। तो जो लोग बेसिक से कवर करना चाहते हैं, अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, वो कर लें, और जो लोग मेंस की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग अपना मेंस का जैसे मैंने बोला पढ़ते रहिए अच्छे से, ठीक है, और एकदम दम लगा के अच्छे से आप लोग को मौका मिला है उसका यूज़ करिए, मॉक्स लगाइए, इतना टारगेट रखिए कि मुझे अस्सी से पचासी परसेंटाइल कहीं ना कहीं लेके जाने हैं। चलो bye bye, take care everyone.